सीताराम दोस्तों, जय हनुमान, जय बालाजी महाराज, जय गुरुदेव, जय बागेश्वर धाम सरकार की। दोस्तों स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल निस्वार्थ ज्ञान पर। दोस्तों अगर आप भी अपने जीवन में हर रोज कुछ नया सीखने की चाहत रखते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, क्योंकि हम आपके लिए इस चैनल पर vastushastra के कई उपाय लेकर आते रहते हैं जो आपके लिए बहुत ही उपयोगी है। दोस्तों अमीर बनना हर किसी का सपना होता है। हर कोई अपने जीवन में पैसा कमाना चाहता है, लेकिन कई बार व्यक्ति की कड़ी मेहनत भी उसे मन मुताबिक परिणाम नहीं देती है, तो वह निराश होने लगता है। दोस्तों अगर आपके भी साथ कुछ ऐसा ही हो रहा है तो ये वीडियो आपके लिए काफी मददगार होने वाली है, इसलिए वीडियो अंत तक बिना स्किप किए हुए जरूर देखें। दोस्तों अमीर बनने के लिए ज्योतिष शास्त्र और vastushastra में कई उपाय व टोटके बताए गए हैं। आज हम तुलसी का एक ऐसा बेहद प्रभावी टोटका बताने जा रहे हैं जो आपके घर में तेजी से धन की आवक बढ़ा सकता है। हिंदू धर्म में तुलसी को पूजनीय माना गया है। तुलसी का पौधा मां लक्ष्मी का रूप माना जाता है। यही नहीं, भगवान विष्णु को भी तुलसी बेहद प्रिय है। तुलसी की पूजा करने मां लक्ष्मी और भगवान विष्णु दोनों की कृपा होती है। यदि आप जल्दी से अमीर बनना चाहते हैं तो इस काम में तुलसी का पौधा आपके लिए बहुत मददगार साबित हो सकता है। आज हम तुलसी के पत्तों से जुड़ा एक ऐसा टोटका या उपाय बताएंगे जिसे करने से मां लक्ष्मी और धन कुबेर की जमकर कृपा बरसेगी। इतना ही नहीं, नौकरी या व्यापार में आ रही बाधाएं भी दूर होंगी और तरक्की के नए रास्ते खुलेंगे। तेजी से अमीर बनने के लिए तुलसी के पत्तों का यह उपाय आपके लिए बहुत मददगार साबित हो सकता है। इसके लिए किसी भी दिन सुबह ब्रह्मा मुहूर्त में जागें और स्नान करके साफ कपड़े पहनें। इसके बाद तुलसी माता से प्रार्थना करें और 11 पत्ते तोड़ लें। पत्तों को तोड़ने के बाद तुलसी जी से हाथ जोड़कर क्षमा जरूर मांगे। ध्यान रहे कि पत्ते कहीं से खंडित ना हो। फिर तुलसी के 11 पत्तों को साफ पानी से धो लें और इनके बहुत छोटे-छोटे टुकड़े कर लें। इन टुकड़ों को आटे के उस बर्तन में डाल दें जिसमें आटा रखा जाता हो। इसके बाद रोजाना इसी आटे का उपयोग करके रोटी, पराठे आदि बनाएं। लेकिन ध्यान रखें कि इस आटा से रोटियां बनाते समय पूरी पवित्रता का ध्यान रखा जाए, यानी कि स्नान करने के बाद ही इस आटे को छुएं और इससे रोटी बनाएं।
और पहली रोटी गाय माता को खिलाएं तथा लाल सिंदूर से गाय माता के तिलक लगाकर पैर छुएं। ऐसा करने से जल्द ही आपके आर्थिक हालात बेहतर होने लगेंगे और घर में धन की आवक तेजी से बढ़ेगी। तुलसी के पत्तों का यह उपाय आपको खूब धन दौलत दिला सकता है, लेकिन इस दौरान की गई एक गलती आपको नुकसान भी करवा सकती है। लिहाजा ध्यान रखें कि यह उपाय रविवार, बुधवार और एकादशी के दिन न करें, क्योंकि इन दिनों में तुलसी के पत्तों को तोड़ना या तुलसी को छूना वर्जित होता है। इस उपाय को करने के लिए सबसे अच्छा दिन गुरुवार या शुक्रवार रहेगा, लेकिन ध्यान रहे कि इस दिन एकादशी ना हो। दोस्तों, ये छोटा सा उपाय आपकी आर्थिक स्थिति को सुधार देगा। यह एक आजमाया हुआ प्रचलित उपाय है, आप इसे जरूर करें, आपको अवश्य फायदा होगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें, जिससे इसका फायदा सभी उठा सके। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका धन्यवाद।